दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम class 12 chemistry का जो syllabus होने वाला है सेशन 2024 और 25 के लिए, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। बोर्ड एग्जाम का क्या syllabus होगा, प्री बोर्ड में कौन कौन से चैप्टर आएंगे, मिड टर्म एग्जाम में क्या क्या syllabus आने वाला है, तो पूरी वीडियो जरूर एंड तक देखिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, किस यूनिट में से कितने नंबर का पेपर बोर्ड एग्जाम में आने वाला है वो भी मैं आपको बताऊँगा, तो ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों मिड टर्म का जो syllabus है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यूनिट 2 जो है सोल्यूशन, वो सा ये इसमें जो जो टॉपिक यहाँ लिखे गए हैं वो सारे टॉपिक आपके मिड टर्म एग्जाम में आने वाले हैं। Unit 3 electrochemistry, unit 4 chemical kinetics, unit 8 D and F block elements, unit 9 coordination compounds, unit 10 halo alkanes and haloarenes, unit 11 alcohol, phenols and ethers. तो ये जो सारे मैंने अभी आपको चैप्टर बताए ये दोस्तों आपके मिड टर्म एग्जाम में आने वाले हैं और सितंबर 13 तक आपको इसको पूरा कंप्लीट करना है। और एक और बात दोस्तों मैं बता दूं कि जितने भी चैप्टर ऊपर दिए हैं इन सभी के जो नोट्स मैंने बनाए थे अपने class 12 के टाइम पे, और उनकी वीडियो भी मैंने अभी कुछ दिनों पहले ही जो है, कुछ महीनों पहले, शायद 1 या 2 महीने पहले अपलोड करी है चैनल पे, तो आप उसकी हेल्प से जो है इन चैप्टर को रिवाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे जितने भी चैप्टर्स हैं इन सब के जो है मैंने नोट्स वहाँ पे चैनल पे दे रखे हैं, तो आप उन सबको जाके भी देख सकते हैं, ठीक है। एकदम आराम, आप आराम से उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। सबका लिंक भी मैंने दे रखा है। तो ये यहाँ पे फिर दोस्तों आपका मिड टर्म एग्जाम में इतने चैप्टर आने वाले हैं। फिर आपका मिड टर्म एग्जाम होगा सितंबर एंड में, उसके बाद आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। तो यूनिट 12 है आपका aldehyde, ketones and carboxylic acid, ठीक है, ये मिड टर्म के बाद पढ़ना है। यूनिट 13 है अमाइंस, यूनिट 14 है बायोमोलिक्यूल्स, ठीक है। तो ये जो 3 चैप्टर है आपके, ये आपको मिड टर्म एग्जाम के बाद पढ़ना है। बाकी के जो चैप्टर बताए मैंने वो आपको मिड टर्म एग्जाम के लिए पढ़ना है, ठीक है। तो ये जो पूरा syllabus है मिड टर्म के पहले का और बाद का, ये पूरा syllabus आपको 13 दिसंबर तक कंप्लीट करना है। फिर आपका जो प्री बोर्ड एग्जाम होगा दिसंबर या जनवरी में, उसमें पूरा ये syllabus आने वाला है, ठीक है दोस्तों। और उसी, उसका जो पैटर्न है प्री बोर्ड एग्जाम का, वही सेम पैटर्न आपके बोर्ड एग्जाम का होने वाला है, ठीक है दोस्तों। अब जो चैप्टर वाइज वेटेज है वो मैं आपको यहाँ दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये जो वेटेज है आपका प्री बोर्ड में भी सेम रहेगी और बोर्ड एग्जाम में भी सेम रहेगी, यानी जिस जितने लिखे हैं यहाँ पे मार्क्स उस यूनिट में से उतने नंबर के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। और आपको पता है chemistry में जो थ्योरी है वो 70 नंबर की होती है, बाकी के जो 30 नंबर है वो इंटरनल असेसमेंट के होते हैं। तो उसका भी कैसे डिस्ट्रीब्यूशन है मैं आपको बताऊंगा। पहले आप जो क्वेश्चन पेपर है बोर्ड का, उसमें क्या-क्या यूनिट्स में से कितने नंबर का आने वाला है वो देख लीजिए। तो सोल्यूशन 7 नंबर का आने वाला है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री 9 नंबर, केमिकल काइनेटिक्स 7 number, D and F block elements 7 number, coordination compounds 7 number, halo alkanes and haloarenes 6 number, alcohols, phenols and ether 6 number, aldehyde, ketones and carboxylic acid 8 number, अमाइंस छः नंबर और बायोमोलिक्यूल सात नंबर। तो ये टोटल आपके सत्तर नंबर का हो गया। टोटल आपके दस चैप्टर आने वाले हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। उसमें सात जो है आपके मिड टर्म में आएंगे, बाकी के तीन आपको मिड टर्म के बाद पढ़ने हैं, ठीक है। Pre board में भी ये दस के दस, दस जो चैप्टर है वो आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। अब क्वेश्चन किस तरीके के होंगे, याद करने वाले या फिर समझने वाले अट्ठाईस नंबर के होंगे, कंसेप्ट अप्लाई करने वाले इक्कीस नंबर के होंगे और इवेल्युएट करके आंसर निकालने वाले इक्कीस नंबर के होंगे। तो इस तरीके से आपका जो सत्तर नंबर का पेपर बनता है। और जो प्रैक्टिकल एग्जाम है, क्योंकि chemistry में तीस नंबर होते हैं प्रैक्टिकल के इन सब के, तो उसका क्या syllabus है, तो यहाँ चैप्टर लिखे हैं, साथ ही साथ दोस्तों प्रैक्टिकल के नाम लिखे हैं कि किस चैप्टर में से कौन-कौन से प्रैक्टिकल आपको करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, ठीक है। आपके जो टीचर है वो आपको बता देंगे आपको कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट करने हैं, कौन-कौन से प्रैक्टिकल आपको करने हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे दे रखे हैं, इनमें से आपको सारे नहीं करने, कुछ-कुछ ही करने होते हैं, ठीक है। ये, ये जितने प्रैक्टिकल थे जे तक, ये सारे आपको मिड टर्म के, मिड टर्म से पहले करने हैं। उसके बाद ये सारे जो प्रैक्टिकल जैसे preparation of organic compounds, test of functional groups, फिर क्वालिटेटिव एनालिसिस, ये सारा आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है, ठीक है। मतलब ये सारे एक्सपेरिमेंट मिड टर्म के बाद करने हैं। फिर आपको दोस्तों एक प्रोजेक्ट भी बनाना होता है, उसके लिए कुछ टॉपिक्स यहाँ पे सजेस्ट कर रखे हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं, इनमें से भी आप प्रोजेक्ट बना सकते हैं। इसके अलावा भी आप कोई टॉपिक जो है वो चूज़ कर सकते हैं और उस पर प्रोजेक्ट बना सकते हैं। लेकिन प्रोजेक्ट बनाने से पहले दोस्तों टीचर से एक बार ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। अब जो तीस नंबर आपके प्रैक्टिकल के हैं उसमें किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है, तो एक आपका वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस का एक्सपेरिमेंट होगा दोस्तों आठ नंबर का, एक होगा सॉल्ट एनालिसिस का आठ नंबर का, एक होगा कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट छः नंबर, फिर चार नंबर आपको जो ऊपर इन सब में से एक, एक टॉपिक पे प्रोजेक्ट बनाना है उसके चार नंबर हैं। चार नंबर है दोस्तों आपके क्लास रिकॉर्ड और वाइवा, यानी आपने फाइल मेंटेन करी है, फिर जो आपका एक पेपर होगा उस पर फिर वाइवा होगा आपका, तो वाइवा के चार नंबर इन सब के मिला के, तो टोटल आपके तीस नंबर ये इंटरनल असेसमेंट के होते हैं। तो ये दोस्तों पूरा आपका syllabus था chemistry class 12 का सेशन 2024 और 25 के लिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने पूरा syllabus अच्छे से देख लिया होगा, ठीक है। और जो मैंने आपको बताया कि शुरू के जो चैप्टर है जो मिड टर्म में आ रहे हैं उन सब के जो मैंने नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं चैनल पे, तो उनकी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है दोस्तों, उसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आप चैनल पे जाके भी चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो से कुछ ना कुछ जो syllabus के बारे में पता चला होगा। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.